नमस्कार आप देख रहे हैं लाइब भिहारों मैं हूँ आपके साथ विशाल ज्या भिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजश्वी यादव ने एक बार फिर से एक मास्टर स्ट्रोग खेला है जैसा कि आप सभी जानते कि पूरे बिहार की जो स्वास्ट्रोग वस्ता है वो काफी जादा लचड हो चुकी है इसके इलावा जितने भी अस्पताल है वहां की जो सुविदा है वो पूरी तरह से खतम है ऐसे में इस परिस्तिती को देखते वे तेजश्वी यादव ने एक बार फिर से नितीज सरकार के खिलाफ मास्टर स्ट्रोग खेला है दरसल उन्होंने एक पूलो स्थित अपने सरकारी अवास में कोविट केर सेंटर का जो है निर्मान कर दिया है और उन्होंने कहा है कि अब यहाँ पे जितने भी कोरोना मरीज होंगे उन सबी का इलाज किया जाएगा दरसल आपको बता दे कि आज से दो दिन पहले तेजश्वी यादव ने फेस्बुक लाइव के जड़िये सरकार से यह अपील की थी कि उन्हें यह जो आजादे मिले उन्हें जो है यह मौका मिले कि ताकि वो अपने सरकारी आवास को कोवीट केर सेंटर में तबदील कर सके इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा था कि अगर हम वहाँ पे कोवीट केर सेंटर बनाते हैं तो वहाँ पे तमाम दवाईयों का, डॉक्टरों का, सारे सुविदाओं का जो खर्च होगा वो पूरे के पूरी नेता प्रतिपक तेश्वी यादव उठाएंगे सुवदा हैं, डॉक्टरों की सुवदा है, मेडिकल स्टाफ है, बेड है, तमाम चीजें पूरी तरह से ले से इस कोविड के अस्पिटल में, जिसकों की ले करके बहुत जल्द जो है, इसे खोल दिया जाएगा आम नागरिकों के लिए, लेकिन इसको ले करके तमाम तयारिया पूरी हो चुकिये, ऐसे में एक तरफ जहां पूरे बिहार में जो स्वाह स्वस्ता है, वो इतनी जादा बुरी हो गई है कि हर दिन कई लोग की मौत हो रही है, तो वहीं तेजश्वी दौरा उठाया ये कदम कहीं न कहीं एक मसीह के रूप में सामने आना हुआ है, क्योंक ट्विटर और फेस्बुक के जड़िये, राजिनीती कर रहे हैं, वो कहीं न कहीं सरक पे आके जनता के बीच आके उनकी कोई भी मदद नहीं कर रहे है, ना ही वो फोन करके किसी भी तरह की सुवदाय जो है, जनता को नहीं दे पा रहे है, ऐसे में इन सभी बातों पर रोग बिहार के तमाम चत्वीजीलों में वो करीबन 207 वेंटीलेटर ऐसे इपक परे हैं, उनका इस्तमाल नहीं किया जा रहा है, क्योंकि बिहार सरकार के पास उतने टेकनीशियन नहीं है, ताकि उन वेंटीलेटरों को जो इस्तमाल में लाया जाए, ऐसे में इन सभी बातों को लेकर के तेश्वीयादव ने थोरे समय पहले ही सरकार को गेरा था, जिसके बाद उन्होंने अब कोविट केर सेंटर का निर्मान करने का बता दिया है, आपको बता दे कि कोविट केर सेंटर को लेकर के तमाम इंतिजाम पूरे हो चुके हैं, बहुत ही जल जो है, यह शुर सब्सक्राइब करें अब यह देखना बहुत जादा दिल्चश्प होगा कि क्या नितीश कुमार इसको ले करके क्या फैसला देते हैं ऐसे तमाम खबरों के लिए लाइब बिहार के फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो करें इसके साथ ही हमारे यूट्यूब से को सब्सक्राइब भी करें दन्यवाद लाइब भिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें